टैलेंट दैस प्रेजेंट संकल टैलेंट फेस्ट जहां होगी कंपेडिशन की बोचार और जिसे आपकी प्रेजेंट बनाएगी जानदार तो चलिए शुरू करते हैं इवेंट कटेग्रीज एज ग्रूप एज एप्लिकेबल ओकी कौन कौन सीस में कंपेडिशन है जिसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहां पर आट डांसिंग लिट्रेचर कुकिंग और फोटोग्राफी एवरिटिंग एबलेबल है और इसमें भी रिगार्डिंग एज ग्रूप का क्लेसिफिकेशन है आप चाहें तो यहां पर चेक कर सकते हैं कुकिंग और फोटोग्राफी में कोई एज रेस्टिकेशन नहीं है ओके डैट्स में एनिवन कें पार्टिसिपेट इवेंट डेट ओके फास्ट अप अक्टूबर 2020 तो 30 अक्टूबर 2020 नेक्स वन बोटिंग 1 अक्टूबर तो 10 अप नवंबर 2020 और रिजल्स बिल बी डिकलेर ओं 15 अप नवंबर 2020 बात करते हैं रिगार्डिंग रिवाट्स की ओके फास्ट वन फास्ट सेकेंड अन थार्ड मेंदस और संटिपिकेश अब्री ग्रूप ओके नेक्स वन कैश अब्लीक गिप्ट वाँचर नेक्स वन गूप एट फिप्टी फोर पर एबंट ओके और गूप बी 500 फोर पर एबंट कैटेगरी विदावट अने एच दिविजन अलसों कम्स अंडर प्लीज आप चाहें तो स्क्रिंशॉट ले सकते हैं ओके टर्म्स एंड कंडिशन्स पॉर पार्टिसिपेशन के इसके रिगार्डिंग रूल्स और रेगुलेशन की भी जानकारी होना आवश्यक है एक अक्टूबर 2020 से इसकी एंट्री जो है स्टार्ट हो चुकी है पहले आओ पहले पाओ के अदार पर मेंडेटरी पार्टिसिपेशन फी भी है रूपी जस्ट 30 ओके पर एंट्री पर इबेंट नेक्स्ट वन मैक्सिमम फाइब एंट्री पर इबेंट के लिए मैक्सिमम फाइब एंट्री जो है समिट कर सकते हैं बात करते हैं पेमिंट्स डिटेल्स की ओकी तो रिगार्डिंग रेजिस्टेशन फी है जस्ट रूपीज 30 जो हम अल्रेडी डिसकस कर चुके हैं नेक्स्ट फर्स्ट वन पेटियम और लिक फोन पे डबल एट शिक्स डबल फोर एट फोर थी जिरो नेक्स्ट वन गूगल पे और स्कैन दा क्यू आर कोड बिलो इस क्यू आर कोड को स्कैन करने के लिए आपको इसका डिटेल लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा फोर मोर इंफो विजिट और अधिक जानकारी के लिए आप चाहें तो इन रिगार्डिंग लिंक्स पर विजिट कर सकते हैं आई होप आप सभी को ये जानकारी काफी इंट्रस्टिंग लगी होगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें अपने फ्रेंड्स के साथ रिलेटिव के साथ शेयर करें और ऐसे इंफोर्मेटि वीडियो समय समय पर देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले साथ ही न्यू वीडियो की नॉटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को भी आल पर प्रेस करें तो मिलते हैं फिर एक न्यू एन इंफोर्मेटिव इवेंड के साथ थैंक्स पर वाचिंग थैंक्स तो एब्रीवन